हेलो एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है आप सारे लोगों का आपके अपने चैनल Aspirants Live पे। दोस्तों, जैसा कि आप सारे लोगों को पता है कि RRB NTPC 2024 हम लोगों के लिए काफ़ी ज़बरदस्त मौका निकल कर आया है और इस मौके की तलाश में लोग बहुत दिनों से लगे थे और इस मौके को कहीं से भी चूकना नहीं है। इसी के रिगार्डिंग इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं। आप लोगों ने थंबनेल में देखा होगा कि RRB NTPC 2024 90 डेज स्ट्रेटजी के बारे में डिस्कस करेंगे, 90 डेज प्लान के बारे में डिस्कस करेंगे, अचूक रणनीति के बारे में डिस्कस करेंगे, साथ में RRB NTPC के बारे में जितनी भी इंपॉर्टेंट बातें हैं उस सारी बातों के बारे में इस वीडियो में आपको देखने को मिलने वाला है। ठीक है, सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं इसके सिलेबस के बारे में और सिलेबस के बाद भी हम लोग टॉपिक के बारे में बात करेंगे, टॉपिक के वेटेज के बारे में बात करेंगे, सिलेबस किस तरीके से कंप्लीट करें इसके बारे में हम लोग टोटली यहाँ पे बात करने वाले हैं। तो पहले मैं आपको बता देता हूं कि हम लोग क्या-क्या बात करने वाले हैं, जिससे आप कंफर्म हो जाओ कि ये सारी चीजें हमको इस वीडियो में मिलने वाली है और निश्चिंत होके देखोगे, है ना। चलिए, तो पहला जो मैंने बताया कि सर ये सिलेबस के बारे में सीबीटी वन और सीबीटी टू के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। दूसरा कि टॉपिक वाइज क्या-क्या हम लोग डिस्कस करेंगे, इन सारे चीजों के बारे में हम लोग एकदम बिल्कुल निश्चिंत रहिएगा और वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। और क्या टॉपिक से कितना वेटेज रहा है अभी तक और कितना क्वेश्चंस पूछा गया है, इन सारे चीजों के बारे में डिस्कस करेंगे। और लास्ट में मैं आपको बताऊंगा कि कब से मॉक टेस्ट आपको लगाना है और तैयारी कितनी कंप्लीट होने के बाद मॉक टेस्ट को हाथ लगाना है और किस तरीके से उसका एनालिसिस करना है। ठीक है, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम देखते क्या है इसमें कि सिलेबस जो है आपका, जो लगभग आप सारे लोगों को पता है कि सब्जेक्ट जो होता है इसमें वो आपका जीए होता है, जनरल अवेयरनेस होता है, ये आपका 40 नंबर का होता है, है ना, 40 क्वेश्चन 40 नंबर का होता है। अगर हम लोग मैथमेटिक्स के बारे में बात कर ले तो ये 30 क्वेश्चन होता है, 30 नंबर का होता है। जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग के बारे में बात कर ले तो ये 30 क्वेश्चन होता है, 30 नंबर का होता है। टोटल हमारा 100 क्वेश्चन और 100 नंबर का, और इसके लिए हम लोगों को समय दिया जाता है 90 मिनट, है ना। तो इसके लिए कोई परेशानी नहीं है। रीजनिंग बहुत ज्यादा आसान है, स्कोरिंग आपका सब्जेक्ट है और टॉपिक वाइज वेटेज में भी इसका क्या क्वेश्चंस रहा है अभी तक जितने भी क्वेश्चंस हमारे पूछे गए प्रीवियस ईयर में, वो सारी बातें तो हम लोग करेंगे ही। साथ में प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का पीडीएफ अगर आपके पास नहीं है तो वो भी मैं आपको प्रोवाइड करूंगा यहाँ पे। ठीक है, क्लासेस भी इसकी चलती है रात 9 बजे से शाम 7 बजे से, वो भी हम लोग डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो ये आपका सीबीटी वन का क्या था, ये आपका, अ, सिलेबस था। हम लोग अगर सीबीटी टू के बारे में बात करेंगे तो जनरल अवेयरनेस है आपका 50 क्वेश्चंस रहेगा, मैथ्स के आपके 35 क्वेश्चन होने वाले हैं, जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग आपके 35, मतलब 120 सवाल जो होगा आपका मेंस में होने वाला है और ये 120 नंबर का हो जाएगा, मतलब जितना क्वेश्चन उतना नंबर हो जाएगा और इसके लिए मात्र आपको 90 मिनट का समय दिया जाएगा। तो बहुत सारे बच्चों के मन में ऐसा भी सवाल होता है कि सर पहले पीटी की तैयारी कर लेते हैं फिर मेंस की तैयारी करेंगे, टाइम तो मिल जाएगा। आपका भी कहना सही है, लेकिन जब आप मेंस लेवल की तैयारी करोगे ना तब उसमें होता क्या है कि आपका पीटी बहुत ज्यादा आसान हो जाता है और मेंस पे और ज्यादा मजबूत पकड़ आप बना पाते हो। ठीक है, बातें समझ में आ गई। तो हम लोग मेंस लेवल का तैयारी करेंगे तो कहीं से कोई दिक्कत होने वाला नहीं है। अब आपके ऑफिशियल नोटिफिकेशन में जितना भी चैप्टर दिया गया है उन सारे चैप्टर के बारे में हम लोग पहले डिस्कस करेंगे। ठीक है, अगर मैथमेटिक्स के बारे में, मैथ्स के बारे में अगर बात करेंगे तो ये देखो नंबर सिस्टम सबसे पहले है, डेसिमल है, फ्रैक्शन है, एलसीएम एंड एचसीएफ है, रेशियो एंड प्रोपोर्शन है, परसेंटेज है, मेंसुरेशन है, टाइम एंड वर्क है, स्पीड एंड डिस्टेंस है। ये सारा का सारा टॉपिक जो है आपका दिया गया है, जो मोस्ट वीवीआई जिसको वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक हम लोग यहाँ पे कहते हैं। आप कुछ करो या ना करो लेकिन इन सारे टॉपिक को आपको अच्छे से कवर कर लेना है। और कवर किस तरीके से करना है कि भाई जितने भी चैप्टर होंगे, ध्यान से सुनना, जितने भी चैप्टर होंगे उन सारे चैप्टर से हम लोगों को क्वेश्चन बनाना है, लेकिन उसके पहले हम लोगों को अच्छे से कंसेप्ट को देख लेना है। और कंसेप्ट के बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है हमारा टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट होता है, इसको देखना है। और फिर हम लोग एमसीक्यू पे हाथ लगाएंगे और फिर हम लोग पीवाईक्यू सीरीज करेंगे और उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, मॉक टेस्ट लगाएंगे। तो इन सारे प्रोसेस से आपको गुजरना पड़ेगा। अगर आप थोड़ा सा भी सीरियस एस्पिरेंट हो तो आपके मन में ये सवाल चलेगा कि ये सारा का सारा चीज सर करना पड़ेगा। हाँ करना पड़ेगा, अगर आप नहीं करोगे तो कहीं कुछ चैप्टर्स में कुछ कमी रह जाएगी, इसी से आपका रिजल्ट खराब हो जाता है। मैं तो चाहता हूँ भगवान करे ऐसा किसी के साथ नहीं हो, मैं तो चाहता हूँ भाई रिजल्ट हो ही जाए, है ना। लेकिन आप इस तरीके से अपने सीक्वेंस में तैयारी करोगे तो ये ज्यादा बेहतरीन है। और दूसरा, आपको अपने आप से एक रूटीन फॉलो करवाना पड़ेगा, करवाना पड़ेगा, करना नहीं पड़ेगा, करना नहीं पड़ेगा, करवाना पड़ेगा। अपने आप से एक रूटीन आप फॉलो करवाओगे कि भाई साहब दिमाग को कहोगे कि मुझे सात बजे ये काम करना है, मुझे दस बजे से ये सब्जेक्ट पढ़ना है, मुझे बारह बजे से ये सब्जेक्ट पढ़ना है, और इतना सिलेबस हम इतने दिनों में क्या करेंगे, कंप्लीट कर लेंगे, है ना। तो चैप्टर, कंसेप्ट और टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस अगर हम लोग देख लेते हैं तो आप कहोगे कि गुरुजी अगर ये नंबर सिस्टम के बारे में अगर बात किया जाए तो इसमें से हम लोग 500 क्वेश्चंस बना लेंगे, कोई ज्यादा परेशानी है नहीं। लेकिन भाई साहब जब आप 500 क्वेश्चंस बनाओगे तो एक टाइप के क्वेश्चंस आप 100 क्यों बनाओगे? वो तो आप मॉक टेस्ट में भी लगा सकते हो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में भी आपको बहुत सारा हेल्प में हेल्प आपका मिल जाएगा, जिसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में चैप्टर वाइज करके दिया रहता है, बहुत सारा बुक ऐसा आता है। लेकिन मैं बात कर रहा हूं टाइप्स ऑफ क्वेश्चन जब आप बना लोगे, मतलब जितने टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस होंगे उससे अगर 20-20 क्वेश्चंस भी बना लोगे तो आपको एक रफली आइडिया हो जाएगा कि भाई इस टाइप का सवाल इस कंसेप्ट से बनेगा और ये ट्रिक इसमें लगाया जाएगा, तो जल्दी आंसर हम लोग निकाल सकते हैं। तो मैं ये कहना चाहता हूँ, ठीक है। फिर एमसीक्यू पे आएंगे तो चीजें और आसान होती चली जाएगी।
पीवाईक्यू पे आएंगे तो चीजें और आसान होती चली जाएगी, और तब यहाँ पे हमारा अग्नि परीक्षा होगा भाई, मॉक टेस्ट जिसको कहते हैं, है ना, ये आपका होने वाला है। तो ये सारा का सारा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। नीचे टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, उसको भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। वहां पे मैं ये पीडीएफ अपलोड कर दूंगा जिसमें आप सारी जानकारियां देख सकते हैं, ले सकते हैं, कोई इशू है नहीं। और टेलीग्राम इसलिए भी ज्वाइन कर लीजिएगा क्योंकि कभी-कभी वीडियो का नोटिफिकेशन वगैरह नहीं जा पाता है, तो आपको वहां से क्लास का नोटिफिकेशन वगैरह अच्छे से अवेलेबल मिल जाएगा और पीडीएफ भी मिल जाएगा। जितना भी आपका क्लासेज होगा वो सारा का सारा पीडीएफ आपको मिल जाने वाला है, ठीक है। तो भाई अगर रीजनिंग के बारे में बात करें तो सबको पता है कि रीजनिंग अगर हमसे 30 क्वेश्चंस अगर मान लो भाई साहब हमसे अगर पूछा जाएगा तो 30 में से हम 28 प्लस सही कर सकते हैं बहुत अच्छे तरीके से। और ये प्रैक्टिस का चीज है, ये प्रैक्टिस मैथ्स और रीजनिंग जो है प्रैक्टिस का चीज है। इसमें से आप 30 में से 28 आप आराम से प्लस कर सकते हो, कोई इशू नहीं होने वाला है, ठीक है। 30 में से 30 भी आप ला सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। चैप्टर जो हमारे पास भारी पड़ता है इसमें से 3-4 सवाल आपके हर एक एग्जामिनेशन में ntpc में पूछे जाते हैं या फिर ग्रुप डी में आपसे पूछे जाते हैं, वो है आपका स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन। ये चार टॉपिक है आपका, स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन है, स्टेटमेंट, अ, कोर्स ऑफ एक्शन है, डिसीजन मेकिंग है, मैप्स है, interpretation of graphs and ETC है। तो ये चीजें आपको थोड़ी सी अच्छे तरीके से आपको रिवीजन करनी पड़ेगी, मैं ये पहले ही आपको बता देता हूँ। बाकी सारा चैप्टर से आप अवगत हैं ही। एनालॉजी, ये सारा नंबर एंड अल्फाबेटिक सीरीज है, कोडिंग डिकोडिंग है, मैथमेटिकल ऑपरेशन है, सिमिलरिटीज एंड डिफरेंसेस है, रिलेशनशिप है, एनालिटिकल है, रीजनिंग है, सिलोजिज्म है, जंबलिंग है, Venn diagram, puzzle, data sufficiency, sitting arrangement भी होता है। तो मैंने बहुत सारा चैप्टर आपको पढ़ाया है, मैं बिल्कुल वीडियो के लास्ट में आपको बताऊंगा कि मैंने क्या-क्या आपको पढ़ाया है, ठीक है। ये सारा का सारा टॉपिक एक बार नोट कर लोगे। अब भाई साहब बात आता है जनरल अवेयरनेस के बारे में, इसमें साइंस वगैरह न्यूमेरिकल वगैरह पूछा जाता है, बहुत सारा क्वेश्चंस रहता है, जो क्वेश्चंस हम लोगों को बहुत पहले ही खत्म कर लेना चाहिए। टेंथ बेसिस का सवाल रहता है, कोई ज्यादा टफ तो होता नहीं है, लेकिन बहुत चीजें छोड़ने के बाद आदमी भूल भी जाता है। Current events and national and international importance, मतलब करंट अफेयर तो आपसे पूछा ही जाएगा, गेम्स एंड स्पोर्ट्स के बारे में पूछा जाएगा, art and culture of India के बारे में पूछा जाएगा, इंडियन लिटरेचर के बारे में, है ना, monuments and places of India है, general science and life up to tenth CBSE, मतलब जो भी आपसे पूछा जाएगा वो टेंथ लेवल तक का क्वेश्चंस आपसे पूछा जाएगा, इस बात को ध्यान में रखिएगा, ठीक है। दूसरा history of India and freedom struggle, ये सारा का सारा टॉपिक है, इसको नोट कर लो। टॉपिक वाइज अगर तैयारी करोगे तो एमसीक्यूज भी आपका बहुत आसान तरीके से रिवीजन होता चला जाएगा, और खुद का अगर नोट्स बनाओगे तो रिवीजन करने में कोई परेशानी नहीं है। मान लो आपने मेरा वीडियो देखा है, आपने नोट्स नहीं करा, फिर आप वीडियो ढूंढोगे मिलेगा नहीं, अगर मिल भी जाएगा तो पूरा देखना पड़ेगा। इससे अच्छा है कि बैठ जाओ कहीं भी, आप जिनसे भी पढ़ते हो, है ना, वहां पे एक नोट्स तैयार कर लो कि ये टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस हमारा अलग है, ये टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस हमारा अलग है, और इस तरीके के क्वेश्चंस को हम लोग ऐसे ऐसे बनाते हैं, है ना। तो ये टॉपिक वाइज तैयारी करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये हिस्ट्री वगैरह का है जिसमें एंशिएंट हिस्ट्री ऑफ इंडिया, Pre historic period, Harappa civilization, Vedic civilization, ये सारा का सारा आपका मिडाइवल हिस्ट्री ऑफ इंडिया है, मॉडर्न हिस्ट्री ऑफ इंडिया है। तो कभी भी पढ़ना स्टार्ट करना तो मॉडर्न से स्टार्ट करोगे तो चीजें आसान लगेगी और इंटरेस्टिंग बनता चला जाएगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि छोटा-छोटा बात अगर ख्याल रखोगे ना तो पढ़ाई बोरिंग नहीं होता है, हमारा इंटरेस्टिंग बनता चला जाता है, ठीक है। दूसरा पॉलिटी वगैरह के बारे में ये टॉपिक वाइज करके दे रखा है, ठीक है। तो इसका तैयारी आप लूसेंट वगैरह से कर सकते हो। मैंने बताया था कि लूसेंट बहुत इंपॉर्टेंट होता है, जो भी बच्चे तैयारी करते हैं जनरल कंपटीशन का वो लूसेंट एक बार पढ़ते ही पढ़ते हैं, पढ़ते ही पढ़ते हैं, ठीक है। चलिए दूसरा क्या है, अगर, अगर अब आ जाओ मेन टॉपिक पे जिस पे हम लोग बात करने वाले हैं कि सर एक सिनेरियो होना चाहिए, एक बेंचमार्क हम लोगों को पता होना चाहिए कि सर किस तरीके से क्वेश्चन कौन से चैप्टर से ज्यादा पूछे गए, हम लोग उस चैप्टर पे ज्यादा ध्यान देंगे। ये एक बहुत बड़ा बेनिफिशियल आइडिया है आप लोगों के लिए। सिटिंग अरेंजमेंट देखा जाए तो तीन से चार सवाल रहे हैं और लेवल ऑफ एग्जाम जो है इजी रहा है, मतलब क्वेश्चंस का लेवल जो है इजी रहा है, मॉडरेट नहीं कह सकते, इजी टू मॉडरेट कह सकते हैं, मॉडरेट नहीं कह सकते, ना ही डिफिकल्ट कह सकते हैं, तो आसान रहा है। ऑड वन आउट के सवाल भी आपको देखने को मिले हैं, ये भी आपका आसान ही रहा है। सीरीज से दो तीन सवाल देखने को मिले, देखो मैंने कहा था ना स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन से ये भी तीन से चार सवाल आपको देखने को यहाँ पे मिलने वाले हैं। तो ये तीन चार सवालों का जकीरा यहाँ लगा रहता है, sitting arrangement, odd one out, series, statement and conclusion, mathematical operation और बाकी सारे के सारे चैप्टर अगर आप देखोगे मिसिंग टर्म मैंने कहा था दो से तीन नंबर का ये आपसे पूछा जाएगा। काउंटिंग ए फिगर है ये भी आपका पूछा जाएगा, मिसलिनियस भी सवाल रहेगा। टोटल तीस सवाल ऐसे पूछे गए हैं आपसे। और ये जो सवाल है काउंटिंग ए फिगर का, ये आपको एक बार देखना पड़ेगा। चीजें आसान हो जाती है कब, जब आप उसका बार बार रिवीजन करते हो, बार बार उसका प्रैक्टिस करते हो, तो चीजें बहुत ज्यादा आसान हो जाती है। आगे आते हैं हम लोग, आगे अगर हम लोग आएंगे तो देखेंगे क्या यहाँ पे कि रेशियो होता है, नंबर ऑफ क्वेश्चन दो पूछा गया है अभी तक, मैक्सिमम मिनिमम, ये एक आंकड़ा है, है ना, ये एक आंकड़ा है भाई। तो इजी लेवल का पूछा गया है टॉपिक आपका मैथ्स के बारे में मैं आपको बता रहा हूं। एवरेज अगर आप देखेंगे तो तीन से चार क्वेश्चंस रहा है, इजी, इजी लेवल का रहा है। तो ये सारा चार से पांच क्वेश्चन आपका एलसीएम और एचसीएफ से रहा है, सिंप्लीफिकेशन से दो या तीन क्वेश्चन रहा है, और भाई साहब जो ज्योमेट्री से क्वेश्चन रहा है वो इजी टू मॉडरेट लेवल का रहा है। और टोटल जो है वो तीस आपके क्वेश्चंस रहे हैं और पेपर जो है वो इजी टू मॉडरेट लेवल के पेपर रहे हैं। तो टॉपिक आप लोगों ने देख लिया क्या क्या टॉपिक है यहाँ पे जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। दूसरा अगर जीके जीएस के बारे में बात कर ले तो हिस्ट्री से भाई सबसे ज्यादा मॉडर्न से सवाल रहते हैं, ये आप लोगों को पता है। मॉडर्न से दो तीन सवाल रहेंगे, टोटल आपके पाँच छह सवाल होंगे और इजी टू मॉडरेट होने वाले हैं। ज्योग्राफी से आपके दो या तीन सवाल इजी टू मॉडरेट होंगे। पॉलिटी से भी उतना टॉपिक कवर करोगे तब दो या तीन सवाल आप यहाँ पे इजी टू मॉडरेट होंगे। स्टैटिक जीके आपका दो से तीन होगा। अच्छा, करंट अफेयर है वो आपका दस से बारह होने वाला है। साइंस जो है सात से आठ होने वाला है। टोटल चालीस जो है नंबर ऑफ क्वेश्चंस होंगे और जो पेपर होने वाला है वो इजी टू मॉडरेट लेवल का पेपर आपका हो जाएगा। ठीक है, आगे आ जाइए।
आगे अगर आते हैं तो ओवरऑल अगर देखा जाए कि भैया गुड अटेम्प्ट क्या होगा, अगर बात करें कि गुड अटेम्प्ट्स के बारे में बात करें तो क्या होगा यहाँ पे, ठीक है, मतलब सेफ स्कोर के बारे में अगर बात करें तो यहाँ पे क्या होने वाला है, तो सेफ स्कोर अगर आप देखोगे तो सेक्शन मैथमेटिक्स में आप अगर 22 से 24 क्वेश्चन भी अटेम्प्ट करते हो और ये जो लेवल होता है वो इजी टू मॉडरेट होता है, तो ये सेफ कहा जा सकता है कि भाई आप एकदम सेफ कैटेगरी में हैं, बॉर्डर के अंदर हैं, बॉर्डर के बाहर नहीं है, है ना, और ना ही बॉर्डर पे है, तो ये आपका सेफ स्कोर है। रीजनिंग में अगर देखा जाए तो 24 से 26 आपका गुड अटेम्प्ट कहलाता है। मैंने कहा कि आप यहाँ पे 28 प्लस भी सही कर सकते हो। अगर आप थोड़ा सा एक, एक घंटा डेढ़ घंटा अगर ज़्यादा समय व्यतीत करोगे मॉक टेस्ट में, उसका एनालिसिस में करोगे, तो आप यहाँ भी क्या कर सकते हो, 28 प्लस आप यहाँ पे आ, सही कर सकते हो, ठीक है। जनरल अवेयरनेस के बारे में 28 से 30 क्वेश्चंस यहाँ दिया है गुड अटेम्प्ट्स में, लेकिन 28 से 30 क्वेश्चन थोड़ा ज़्यादा हो जाता है क्योंकि जीके जीएस है ना, जिसमें आपका साइंस भी है, एसएसटी भी है, पॉलिटी, ज्योग्राफी, हिस्ट्री वगैरह सब कुछ दे के रखा है। तो मैं ये मानता हूँ कि इसमें अगर आपने 25 भी सही करा है तो ये आपका गुड अटेम्प्ट हो जाएगा। ओवरऑल आपको 70% प्लस आपको अटेम्प्ट करना पड़ेगा। अगर आप सिंपल मेरे से पूछोगे तो 70% प्लस अगर आप अटेम्प्ट करते हो तब आपका रिजल्ट क्या है, पक्का है, तब आपका रिजल्ट श्योर है। तो तैयारी इस तरीके से करना है कि सारा चीज में एकदम डूब जाना है और बहुत अच्छे तरीके से तैयारी करना है, जैसे हमारा लास्ट चांस हो, जैसे हमारा क्या हो भाई लास्ट चांस हो, इसके बाद हम लोगों को कोई चांस मिलने जा नहीं रहा है, क्योंकि इसके बाद वैकेंसी कब आएगी किसी को कुछ पता नहीं है, और जितना वैकेंसी आए सिर्फ उसमें से हम लोगों को एक सीट चाहिए। बाकी आपके मन में कुछ और भी सवाल चल रहे होंगे तो सवालों को आप अपने कमेंट बॉक्स में रख सकते हैं, मैं उसका आंसर जरूर दूंगा, और मैंने दिया भी है बहुत सारे क्वेश्चंस का आंसर, ठीक है। चलो, तो ये जो आपका उसके बाद आता है मॉक टेस्ट आता है, ठीक है, स्ट्रेटजी के बारे में इसके बारे में चर्चा करेंगे इसके बाद हम लोग, ठीक है। मॉक टेस्ट में क्या होता है कि एक हमारा पीवाईक्यू सेक्शन होता है और एक हमारा मॉक टेस्ट होता है जो ऐप के थ्रू लगाया जाता है, जो ऑनलाइन बहुत सारा आपका ऐसा ऐसा वेबसाइट है जहां से आप लगा सकते हैं मॉक टेस्ट, और बहुत अच्छे तरीके से उसमें एक्सप्लेनेशन भी देकर रखता है और सब कुछ वहां से आप कवर कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको करना क्या है कि सबसे पहले जैसे पूरा मान लो कि आपने 100 क्वेश्चंस का मॉक टेस्ट लगाया है, लेकिन इससे भी पहले, इससे भी आपको पहले क्या करना है, इससे भी पहले क्या करना है कि सेक्शन वाइज, है ना, सेक्शन वाइज आपको मॉक लगाना है। सेक्शन वाइज अगर आप मॉक लगाओगे तो भाई मैथ्स के बारे में मैं बात करूं, मैं बात करूं रीजनिंग के बारे में या फिर जीके जीएस के बारे में मैं बात करूं, तो यहाँ आप 30 क्वेश्चन लगाओगे, यहाँ आप 30 क्वेश्चन, एक मैं आंकड़ा बता रहा हूँ, यहाँ आप 30 क्वेश्चन, तो आपका अंदाजा हो जाएगा कि मैथ्स मैंने 30 क्वेश्चन कितने देर में लगाया है, ठीक है। रीजनिंग मैंने 30 क्वेश्चन कितने देर में लगाया है और जीके जीएस मेरा कितना सही हो रहा है। तो यहाँ से आपको एक आंकड़ा मिल जाएगा। तो आप सोचोगे सर 100 क्वेश्चन अगर मुझे लगाना है तो भाई साहब कितना समय लगेगा और जो जो हमारा वीक पॉइंट है इसको आप क्या करोगे, एनालिसिस करोगे। जैसे ही मान लो कि अभी पूरा अल्टरनेट डे पे, अल्टरनेट डे पे अगर आप मॉक लगाओगे, जब आपका सिलेबस 50 टू 60% कवर हो जाएगा, तब 50 टू 60% कवर होने के बाद ही मॉक टेस्ट छूना। अगर पहले छुओगे तो फ्रस्ट्रेट हो जाओगे, बोरिंग सा हो जाएगा, अरे सर बनता नहीं। और जब भी कोई एक चीज अगर आपसे बनता नहीं है, दोबारा हाथ लगाने का मन नहीं करता है कि अब क्या करे, अब रहने दो यार, छोड़ दो, ऐसा होता है, ठीक है। तो 50 से 60% सिलेबस कवर होने के बाद अल्टरनेट लगाओगे और जब आपका एग्जामिनेशन नजदीक आ जाएगा, एग्जाम की तिथि आ जाएगी, तब उससे 15 दिन पहले या एक महीने पहले आप दिन में दो मॉक टेस्ट लगाओ और मॉक टेस्ट लगाने के बाद वहां पे क्या करो, उसको अच्छे तरीके से एनालाइज करो कि आपका कौन सा पॉइंट वीक है, कौन सा पॉइंट आपका हार्ड है। ये सारा टॉपिक यहाँ पे हो गया। तो सेक्शन वाइज पहले लगाओगे, फिर 100 नंबर लगाओगे तो बहुत ज्यादा आसान हो जाएगा। फिर अल्टरनेट डे पे अगर आप मॉक टेस्ट लगाओगे तो ये चीजें बहुत ज्यादा धीरे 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 करके आसान होती चली जाएगी। दूसरा अगर हम लोग बात कर ले स्ट्रेटजी के बारे में, तो भाई आपको पता है कि इसकी वैकेंसी बहुत दिनों के बाद जो आई है, तो स्ट्रेटजी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस रखता है। तो आपको अपने मन को समझाना पड़ेगा कि भाई मुझे 7 बजे ये काम करना है, मुझे 8 बजे ये काम करना है, मुझे 9 बजे ये काम करना है। आप मैथ्स को क्या करो, मैथ्स को आप 3 घंटे का समय दे सकते हो शुरू में, है ना। रीजनिंग के बारे में बात करें तो रीजनिंग स्टार्टिंग में भाई दे दो, थोड़ा सा समय इसको दे दो। रीजनिंग में भी 3 घंटे का समय दे दो। और जीके जीएस में भी आप क्या करो, जीके जीएस में भी आप 3 घंटे का समय दे दो। ये मैं बात कर रहा हूं क्या, आपका अपना सेल्फ स्टडी प्लस आप जहां से पढ़ते हैं। जैसे मान लो कि आपने 1 घंटा मैथ्स कहीं से पढ़ा, रीजनिंग कहीं से 1 घंटा पढ़ा है और जीके जीएस आपने 1 घंटा कहीं से पढ़ा है, ठीक है। तो आपने जो पढ़ा है उसको देखने के लिए यहाँ पे क्या होना चाहिए, 1 घंटे का समय होना चाहिए। एमसीक्यू वगैरह देखना है तो 1 घंटे का समय, मतलब 9 घंटे आप एकदम मन में बिठा लो, अढ़ाई अढ़ाई घंटे करके भी बांट सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगा। तो आप मन में बिठा लो कि भाई आ, 7 से 9 घंटे का समय हम लोगों को देना है, 7 से 9 घंटे का समय देना है, तब हमारा नैया पार लग पाएगा, ठीक है। 7 से 9 घंटे का समय मन में बिठा लो। तुम दिन भर कुछ भी करो, लेकिन शाम में जो 6 से 9 का जो समय होता है, सॉरी शाम में 6 से जो 12 बजे का समय होता है, रात 12 बजे तक का, वो आपका अपना होना चाहिए। उस समय अगर आप सुधर जाओगे तो दुनिया का कोई ताकत आपको रिजल्ट लेने से नहीं रोक सकता, इस बात की गारंटी है। वो समय आपका अपना होता है जिसमें बहुत सारे भटकाव होते हैं शाम में। अगर आप शाम में 6 बजे से लेकर रात 12 बजे तक आप अपना काम करोगे, दिन भर कुछ भी करो उससे कोई मतलब नहीं, ठीक है। तो आप ये 7 से 9 घंटे तक का तैयारी आप स्ट्रेटजी वहां पे फिक्स करो, इस तरीके से पढ़ना। बहुत सारे बच्चों के मन में होगा कि सर 3 घंटा कैसे बैठे एक सब्जेक्ट को लेकर, सर 9 घंटा कैसे बैठे एक सब्जेक्ट को लेकर, तो बड़ा मुश्किल सा होता है। अगर आपसे कहा जाए कि भैया पुष्पा 2 आने वाली है, अगर जाके वहां आप मूवी देख लो, तो आप एक बार बेंच से उठोगे नहीं और बेंच से एक बार वॉशरूम नहीं जाओगे, है ना, क्योंकि आपने वहां पैसा दिया है, आप अपना सीट नहीं छोड़ना चाहते, आप अपना जगह नहीं छोड़ना चाहते हैं। लेकिन होता क्या है कि वहां लोग समय कभी बोरिंग सा फील हुआ, तो लोग सोचता है पाँच मिनट आंख बंद कर लेते हैं, कोई गाना पसंद नहीं आया तो सोचता है पाँच मिनट आंख बंद कर लेते हैं। लेकिन भाई साहब जब ये आप तीन घंटा बैठोगे ना तो आपको पता नहीं चलेगा। आपको कोशिश करना है कि भाई हम टुकड़ों में बैठे, जैसे तीन घंटे के बारे में मैंने आपसे कहा तो तीन घंटे के बाद आपको करना क्या है, आपको एक घंटा बैठना है, पांच मिनट का ब्रेक लेना है। आपको एक घंटा बैठना है, पांच मिनट का ब्रेक लेना है। एक घंटा बैठना है, पांच मिनट का ब्रेक लेना है। पांच से दस मिनट आप पहले बात करके वहां पे मैनेज कर सकते हो अपने आप को, और ये कर लोगे तो बहुत ज़्यादा चीज़ें आसान हो जाएगी। इसलिए अपने आप को समझाओ और घोड़े की तरह यहाँ पे इस तरीके से जो आँख पे लगा होता है वो एक तरीके से वहाँ बांधो और बैठो अपने काम पे लोगो। और जिस तरीके का क्लास आपको मिलता है, मैं बता देता हूँ क्या-क्या क्लासेज आपको यहाँ पे मिलती है। सुबह पाँच बजे तो करंट अफेयर की क्लास आपको मिल जाती है, ठीक है। सात पी एम में आपको पूरा का पूरा जो जीके जीएस का क्वेश्चन होता है वो प्रैक्टिस कराया जाता है, ठीक है, जीके जीएस का प्रैक्टिस कराया जाता है। और रात में नौ बजे आपका क्या होता है, रीजनिंग का क्लास आपको यहाँ पे, रीजनिंग का क्लास जो है आपको यहाँ पे मिल जाता है, ठीक है। तो रीजनिंग में हम लोग अभी एमसीक्यू कर रहे हैं, अभी बहुत जल्द हम लोग Rrb ntpc के बारे में या फिर ग्रुप डी के बारे में उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को भी स्टार्ट करने वाले, ठीक है। तो कैसा लगा वीडियो, इन्फॉर्मेटिव लगा, अच्छा लगा, कैसा लगा एक बार कमेंट करके जरूर से बताइएगा। और अगर ज़्यादा पसंद आ रहा है तो वीडियो को शेयर जरूर से करा कीजिएगा। हम लोग मिलते हैं फिर से नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।